है। और कहीं ना कहीं करोड़ों रुपया जो माननीयों के खाते में जाता था, क्योंकि अभी तक की शपथ नहीं हुई है तो वो भी उन्हें नहीं जाएगा। और इसी के साथ जो सुविधाएँ थी और जो गाड़ियाँ भारी भरकम खर्चे थे, वे ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने अपने पहले ही माह में बचाकर ये साबित कर दिया है कि himachalpradesh को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने के लिए मुख्यमंत्री किसी भी हद तक जा सकते हैं। हिमाचल में सभी डी नोटिफाई हुए कार्यालयों को लेकर भी उन्होंने किसी मजे हुए राजनेता की तरह सारी जिम्मेदारी अपने ऊपर ले और उन दफ्तरों को जिनकी घोषणा बिना बजट के हुई थी, उन्हें खुलने से पहले ही बंद कर दिया। मतलब उन्होंने ना भाजपा और ना ही कांग्रेस के किसी विधायक के सुक्खू, उसके अलावा कोई नहीं। इस तरह की बात उन्होंने इन कड़े रिपीट इस तरह की बात उन्होंने कड़े फैसलों के माध्यम से himachalpradesh की जनता में दी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस समय जो फैसले सरकार के आ रहे हैं, उनका हालाँकि भाजपा जरूर अब विरोध। himachalpradesh में सुक्खू सरकार में अभी तक मंत्रिमंडल का गठन भी नहीं हुआ है और विधायकों की शपथ भी नहीं हुई है। जो जानकारी निकलकर सामने आई है, उससे ये भी पता चला है कि करीब करीब एक माह जब हो जाएगा तो उसके आसपास की सारी चीजें तब होंगी। तो ये मानकर चले कि himachalpradesh में एक माह का जो माननीयों का खर्चा था, वे भी ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बड़ी ही चालाकी के साथ बचा दिया है। और कहीं ना कहीं करोड़ों रुपया जो माननीयों के खाते में जाता था, क्योंकि अभी तक विधायकों की शपथ नहीं हुई है, तो वो भी उन्हें नहीं जाएगा। और इसी के साथ जो सुविधाएँ थी और जो गाड़ियों के भारी भरकम खर्चे थे, वे ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने अपने पहले ही माह में बचाकर ये साबित कर दिया है कि himachalpradesh को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने के लिए मुख्यमंत्री किसी भी हद तक जा सकते हैं। हिमाचल में सभी डी नोटिफाई हुए कार्यालयों को लेकर भी उन्होंने किसी मजे हुए राजनेता की तरह सारी जिम्मेदारी अपने ऊपर ले ली और उन दफ्तरों को जिनकी घोषणा बिना बजट की हुई थी, उन्हें खुलने से पहले ही बंद कर दिया। मतलब उन्होंने ना भाजपा और ना ही कांग्रेस के किसी विधायक के ऊपर इस बात को आने दिया कि आपके विधानसभा क्षेत्र का दफ्तर डी नोटिफाई हो गया है। उन्होंने ये सब एक तरह से वन मैन शो के सारे विषय को लेकर किया और सिर्फ सुक्खू, उसके अलावा कोई नहीं। इस तरह की बात उन्होंने कड़े फैसलों के माध्यम से himachalpradesh की जनता में दी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस समय जो फैसले सरकार के आ रहे हैं, उनका हालाँकि भाजपा जरूर अब विरोध करने लगी है, लेकिन जनता की तरफ से कोई बड़ा विरोध इसको लेकर नहीं आ रहा है। वहीं मुख्यमंत्री ने भी बड़ी जिम्मेदारी के साथ जब ये तक कह दिया कि जो कार्यालय डी नोटिफाई हुए हैं, उन्हें फिर से हम जरूरत के मुताबिक और बजट के प्रावधान के साथ लेकर आएँगे। और जिस तरह से भाजपा की सरकार ने सारे काम किए थे, उसका हम पहले भी विरोध करते रहे हैं, क्योंकि बिना स्टाफ और बजट के दफ्तर कभी नहीं खुलते हैं।
अब आने वाले 500 दिनों में बड़ी नियुक्तियां himachalpradesh में होंगी और इतना तय माना जा रहा है कि नियुक्तियों में एक बार फिर से ठाकुर sukhwindersinghsukhu अपने तरीके से सारे काम करेंगे और चुनाव भी ऐसे ही लोगों का होगा जो कम से कम सुविधाओं में himachalpradesh में जनता की सेवा करना चाहें। और कहीं ना कहीं ये एक संदेश जो हाईकमान में भी जा रहा है और प्रदेश की जनता में भी जा रहा है कि सिर्फ सुक्खू हूं और कोई नहीं, और इससे एक बड़ा विश्वास भी जनता का उनके ऊपर बना हुआ है।